Hello friends, welcome in Manashvi exam solutions. Friends, आजकल जो H TET, Ctet और जो भी टीचिंग से रिलेटेड एग्जाम हो रहे हैं, इसमें Child development and Pedagogy से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो Child development and Pedagogy से रिलेटेड जो क्वेश्चन है, जो जिन इम्पोर्टेंट टॉपिक से पूछे जाते हैं, हम उन इम्पोर्टेंट टॉपिक में से कुछ क्वेश्चन है उनको डिस्कस कर रहे हैं। तो उन्हीं में से एक टॉपिक है मानव व्यवहार। तो आज की वीडियो में हम मानव व्यवहार से रिलेटेड जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है, जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, उनको डिस्कस करेंगे। इसमें जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो है खेल सिखाते हैं। सबसे पहले तो खेल होता क्या है, खेल किसे कहते हैं? कोई भी ऐसी क्रिया जिसको, जिसके द्वारा कि क्या आनंद की प्राप्ति होती है और जिसे हम खेल कर क्या, जब हम खेलना चाहते हैं अपनी मर्जी से, जो काम को, जिस क्रिया को अपनी मर्जी से जब मन करे तब करते हैं, तो उस क्रिया को ही क्या कहते हैं, खेल कहते हैं। तो खेल है, उसे अनुशासन की भावना भी आती है, सभी बच्चे क्या है मिलजुल कर खेलते हैं, तो उससे एक सामाजिकता की भावना भी आती है। और रचनात्मक, कुल कुछ खेल क्या होते हैं, रचनात्मक होते हैं, जैसे मिट्टी का घर बना के बच्चे खेलते हैं। तो जो खेल है, खेल सिखाते हैं, इसका जो सही आंसर है वो क्या होगा, ये सभी, अनुशासन, सामाजिकता, रचनात्मकता, जो खेल हैं वो ये सभी सिखाते हैं। जो सेकंड क्वेश्चन है, मैकडूगल के अनुसार मूल प्रवृत्तियाँ होती है। अब मैकडूगल के अनुसार मूल प्रवृत्तियाँ होती है 25, 14, 11 या 23। इसका जो सही आंसर है वो क्या है, 14। मैकडूगल के अनुसार मूल प्रवृत्तियाँ हैं वो 14 होती हैं। अब जो मूल प्रवृत्तियाँ हैं वो क्या होती हैं और जो मैकडूगल है वो कौन है? जो मैकडूगल है इनका जो पूरा नाम है वो है विलियम मैकडूगल। इन्होंने जो एक बुक लिखी थी नाइनटीन नाइनटीन एट में, उसका जो बुक का नाम था an introduction to social psychology, उसमें इसने जो मैकडूगल है इन्होंने मूल प्रवृत्तियां हैं इनके बारे में वर्णन किया था। अब इनके अनुसार जो मूल प्रवृत्तियां हैं वो ऐसे व्यवहार या क्रियाएं होती हैं जिनको मनुष्य होते हैं और जो जीव जंतु होते हैं उनको सीखना नहीं पड़ता। जैसे कि जो पशु होते हैं उनको तैरना आता है, जो पक्षी होते हैं उनको घोंसला बनाना आता है, जब मनुष्य को भूख लगती है तो वो भोजन की खोज करता है, भोजन करता है। तो ऐसे व्यवहार या क्रियाएं जिनको कि मनुष्य को सीखना नहीं पड़ता वो उन्हीं को क्या कहते हैं, मूल प्रवृत्तियाँ कहते हैं। नेक्स्ट है, किस नियम के अनुसार प्रतिभाशाली माता-पिता की संतान निम्न कोटि की होती है? प्रत्यागमन का नियम, विभिन्नता का नियम, मेंडल का नियम, इनमें से कोई नहीं। जो प्रत्यागमन का नियम है इस नियम के अनुसार क्या होता है कि जो प्रतिभाशाली माता पिता होते हैं उनकी जो संतान होती है उसमें अपने माता पिता, इस नियम के अनुसार बालक में अपने माता पिता के विपरीत गुण पाए जाते हैं। अगर माता पिता वो प्रतिभाशाली हैं तो उनकी संतान कैसी होगी? निम्न कोटि की होगी। तो इसका जो सही आंसर है वो क्या होगा? प्रत्यागमन का नियम। विभिन्नता का नियम क्या कहता है? इस नियम के अनुसार जो माता पिता होते हैं बच्चों में उनसे भिन्न गुण पाए जाते हैं कि एग्जैक्ट उनके जैसे गुण नहीं होते हैं कि उनके जैसा ही रंग रूप, उनके जैसा ही कद, उनके जैसा ही बिहेवियर और उनके जैसा ही आईक्यू लेवल वो नहीं होता। विभिन्नता का नियम के अनुसार जो बच्चे होते हैं वो अपने माता पिता से थोड़े भिन्न होते हैं, उनसे थोड़ा डिफरेंट होते हैं। और जो मेंडल है इनको अनुवांशिकी का जन्मदाता है वो कहा जाता है। जो मेंडल के नियम हैं इन ये मेंडल ने ही दिए थे। इनका जो पूरा नाम है वो है ग्रेगर जॉन मेंडल। इन्होंने मटर के दानों के ऊपर प्रयोग किया था और जो अनुवांशिकी के जो नियम हैं उनका प्रतिपादन किया था। इन नियमों को मेंडलवाद कहा जाता है। ये तीन मेन नियम हैं जिनमें से जो फर्स्ट है वो है प्रभाविता का नियम, सेकंड है एकल लक्षण का नियम और जो थर्ड है स्वतंत्र अपव्यूहन का नियम। तो जो हमारा क्वेश्चन था किस नियम के अनुसार प्रतिभाशाली माता पिता की संतान निम्न कोटि की होती है, इसका सही आंसर क्या है? प्रत्यागमन का नियम। खेल होते हैं आत्मप्रेरित, आनंददायक, उद्देश्यहीन, ये सभी। इसका जो सही आंसर है वो क्या है? डी, ये सभी। किसने सामान्य प्रवृत्तियों को सुख को खोजने और दुख से बचने की प्रवृत्ति कहा है? रोस ने, ड्रमविल ने, मैकडूगल ने, रेबर्न ने। इसका जो सही आंसर है वो है बी, डमविल ने। डमविल डमविल ने सामान्य प्रवृत्तियों को सुख को खोजने और दुख से बचने की प्रवृत्ति कहा है। बालक के लिए खेल का महत्व है शारीरिक विकास, मानसिक विकास, सामाजिक विकास, ये सभी। जो खेल होते हैं उनके द्वारा बच्चे का शारीरिक विकास होता है, मानसिक विकास भी होता है और सामाजिक विकास भी होता है। तो इसका जो सही आंसर है वो क्या होगा? डी, ये सभी। मूल प्रवृत्तियों का महत्व है शिक्षक के लिए, छात्र के लिए, शिक्षक छात्र के लिए, किसी के लिए नहीं। तो जो मूल प्रवृत्तियां हैं इनका शिक्षक और छात्र के लिए महत्व होता है। तो इसका जो सही आंसर वो क्या है? सी। खेल के पूर्व अभिनय सिद्धांत का प्रतिपादन किया। खेल से पूर्व अभिनय सिद्धांत का प्रतिपादन है वो मालब्रेन्स ने किया। मानव कोशिका में गुणसूत्र पाए जाते हैं। इसका जो सही आंसर है वो क्या है? Forty six. अगर क्वेश्चन आता है एग्जाम में मानव कोशिका में कितने जोड़ी गुणसूत्र पाए जाते हैं, तब इसका जो आंसर होगा वो होगा ट्वेंटी थ्री। किंडरगार्टन पद्धति के प्रतिपादक हैं। जो किंडरगार्टन पद्धति है इसका प्रतिपादन फ्रोबेल ने किया।
कृत्रिम जीन का निर्माण करने वाले भारतीय वैज्ञानिक हैं। इसका जो सही आंसर है वो है डॉक्टर हरगोविंद खुराना। कृत्रिम जीन का निर्माण करने वाले भारतीय वैज्ञानिक डॉक्टर हरगोविंद खुराना हैं। वह खेल पद्धति जिसमें किसी तरह के प्रतिबंध नहीं लगाए जाते, वो खेल पद्धति होती है डाल्टन पद्धति। खेल खेल में ज्ञान प्रदान करने की पद्धति है तो खेल किंडरगार्टन, मोंटेसरी, ह्यूरिस्टिक या प्रोजेक्ट पद्धति। तो इसका जो सही आंसर है वो क्या है? मोंटेसरी पद्धति। संवेग का शाब्दिक अर्थ है, संवेग का जो शाब्दिक अर्थ होता है वो होता है उत्तेजित दशा। बीजकोष की निरंतरता का नियम दिया था। बीजकोष की निरंतरता का नियम है ये बीजमैन ने दिया था। इनके अनुसार जो बीज कोश की निरंतरता का नियम है, इसके अनुसार जो बीज होता है वो बीज कोश कभी भी नष्ट नहीं होता है, वो आगे ट्रांसफ़र होता रहता है। लेकिन ये जो नियम है इसको स्वीकार नहीं किया जाता। खेल प्रणाली का जन्मदाता है, खेल प्रणाली का जन्मदाता है वो फ्रोबेल है। लेकिन आधुनिक युग में जो खेल प्रणाली है इसका सबसे ज़्यादा समर्थन है वो कोल्डवेल कुक ने किया है। कार्ल ग्रूस ने बालक उपयोगी खेलों को बांटा है पांच प्रकारों में। कार्ल ग्रूस ने बालक उपयोगी जो खेल है उसको पांच प्रकारों में बांटा है। माता पिता की शारीरिक एवं मानसिक विशेषताओं का संतानों में हस्तांतरण होना वंशानुक्रम है। यह कथन है बी एन झा का। अनुकरण दूसरे व्यक्ति के बाह्य व्यवहार की नकल है। यह कथन है रेबर्न का। खेल का सामान्य अर्थ है, खेल का सामान्य अर्थ है चित्त की उमंग। स्थायी भाव होते हैं, जो स्थायी भाव होते हैं वो जन्मजात होते हैं। जैसे कि जो माँ होती है उसमें अपने बच्चे के प्रति क्या एक लगाव होता है, प्रेम होता है, तो इस प्रकार के जो भाव होते हैं उनको स्थायी भाव कहते हैं। और ये जो स्थायी भाव होते हैं वो क्या होते हैं? जन्मजात होते हैं। प्रोजेक्ट पद्धति का प्रतिपादन किया था। प्रोजेक्ट पद्धति का प्रतिपादन किलपैट्रिक ने किया था। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जितनी भी पद्धति है किसने दी थी ये अच्छे से याद कर लेना। वातावरण वह बाहरी शक्ति है जो हमें प्रभावित करती है। यह कथन किसका है? यह कथन रोस का है। निम्नलिखित में संवेग नहीं है, भय, क्रोध, भूख और पलायन। तो इसका जो सही आंसर है वो क्या है? डी, पलायन। भय, क्रोध और भूख ये सभी क्या है? इमोशन है। डाल्टन पद्धति का प्रतिपादक है। डाल्टन पद्धति किसने दी है? मिस हेलेन पार्कहर्स्ट ने।
संवेग व्यक्ति की उत्तेजित दशा है, यह कथन किसका है? वुडवर्थ का। मूल प्रवृत्तियों के सिद्धांत का प्रतिपादक है मैकडूगल। जैसे कि स्टार्टिंग में ही बताया था कि जो मूल प्रवृत्तियों का सिद्धांत है वो किसने दिया है? मैकडूगल ने दिया है। किस पद्धति में खेल गीतों द्वारा शिक्षा दी जाती है? तो इसका जो सही आंसर है वो क्या है? किंडरगार्टन। ये जितनी भी पद्धति है, मोंटेसरी, ह्यूरिस्टिक प्रोजेक्ट पद्धति, ये सभी खेल से ही रिलेटेड है, लेकिन इनमें थोड़ा थोड़ा डिफरेंस है। जैसे जो किंडरगार्टन पद्धति है उसमें क्या है, खेल गीतों के द्वारा शिक्षा दी जाती है। जो मोंटेसरी पद्धति है इसमें बच्चे उपकरणों के द्वारा खेल खेल कर ज्ञान प्राप्त करते हैं। और ह्यूरिस्टिक पद्धति है, इसमें जो स्टूडेंट है वो टीचर और बुक की हेल्प से खुद ही ज्ञान प्राप्त करते हैं। प्रोजेक्ट पद्धति है, इसमें प्रोजेक्ट बनाकर जो स्टूडेंट है वो ज्ञान प्राप्त करते हैं। निम्न में बौद्धिक खेल नहीं है। चौपड़, शतरंज, पहेलियाँ, आंख मिचौली। तो इनमें से जो आंख मिचौली है वो बौद्धिक खेल में नहीं आता है। बाकी जो चौपड़, शतरंज और पहेलियाँ हैं ये सभी बौद्धिक खेल हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.